अनुराग जी मेरे एक सावल आपसे यह है कि जब लोग बुलंदियों पर जाते हैं तो उसे चिड़ने वाले लोगों की संख्या भी बहुत जादा पर जाती हैं आपको एक बार एक टीवी में शो करने के लिए कहीं से फोन आया था आप एरपोर्ट तक पहुंची भी थी और इस घटना ने मेरी जिंदगी बदल दी मुझे एक ऐसे बड़े शो से कॉल आया था जिस पर जाना सब का सपना था अब तो खेर आप लोगों ने खुदी इतने बड़े बड़े शो करके हमें इतना बड़ा कर दिया है कि अब ऐसा कुछ मन में नहीं बचा लेकिन हाँ जब क्या क्या क्यूंकि वो pre-decided रहती हैं सारे चीज़े तो क्या क्या पूछा जाएगा क्या क्या आपको करना है वो सब कुछ डिसाइड हो गया टिकेट मेरे पास आ अगय मैं घर से चल दी लेकिन क्यूंकि उसी ही शो मैं एक और जिन्होंने मुझे प्रतिदवन्धी माना जो कि व्यक्तितो हमारे कुण्बे के बड़े कवी आधने कुणर बेचैन जी कहते हैं कि कोई उस पेड से सीखे मुसीबत में अड़े रहना कि जिसने बाड के पानी में भी सीखा खड़े रहना मैं कितने ही बड़े लोगों की नीचाही से वाकिफ हूं बड़ा मुश्किल है जिन्होंने ये काम किया उनोंने मुझे तो बता भी दिया गया था तो मैं इसको कहने में मुझे कोई हर्ज नहीं है ये कह दिया गया था कि हम जूनियर्स के साथ नहीं बैठेंगे या इस तरह से हम नहीं करेंगे और मुझे मना कर दिया गया मैं रोते रोते घर आई मैं ब काम है शंगार करना जिसका काम है शंगार पढ़ना जिसको सिर्फ गाना है और गाते हुए लोगों की वावा लेनी और अपना बैड जाना है उसमें इतना धिमाग आया कहां से कि वो राजनीती पे बात करें उसकी इतनी हिम्मत कैसे हुई कि वो ये बताए कि सच क्या है गलत क उसकी इतनी हिम्मत कैसे हुई कि वो मंचों से अपना एक अलग तेवर निर्मित करने की कोशिश करें, किसी पुरोष को डाउन करने की कोशिश करें, उसकी इतनी हिम्मत कैसे हुई, जब इस तरह की बात मेरे साथ हुई, जब इस तरह की बात ने मुझे कहीं न कहीं रोकने की कोशिश की और हर लेवल पर रोकने की कोशिश की एक नारी को बहुत कुछ सहना होता है तब अनामिका ने खुद को एक बात बताई और वो बात ये थी कि स्रश्टी के निर्मान में जो साजेदारी कर सकती है स्रश्टी के निर्मान में जो साजेदारी कर सकती है शिव शक्ती क शक्ति शिव को शिवकारी कर सकती है तो पुर्शों जैसा बनने में यू निजमॉलिकता क्या खोना कोई नहीं कर सकता है जो वो नारी कर सकती है कोई नहीं कर सकता है जो वो नारी कर सकती है मैं तो कहते हूं आप मुझे चम्चा कहते हो दरबारी कहते हो आप कर लीजे दरबा मैं जो कर रहे हूं वो राष्ट हित में है, योगी जी जो कर रहे हैं वो राष्ट हित में है, मोधी जी जो कर रहे हैं वो राष्ट हित में है, और यही कारण है कि प्रत्वी राज चोहान के समय चंदबर दाई जी थे, चंदबर दाई के समय प्रत्वी राज चोहान थे, तो किये गए कारियों को प्रोचसाहिद करने के लिए कवियों को लिखना पड़ा है अनामी कामबर ने यही क्या मेरे समय में योगी मोदी है तो मैं उनको प्रोचसाहिद करने का कारे कर रही हूं उनकी नीती जो जनता के हित में है उन नीतियों को गाने का प्रयास कर रही हूं त चोटों पे चोट देते ही जाने का शुक्रिया, पत्थर को बुथ की शकल में लाने का शुक्रिया, तब मैं जब रोई थी, वो बेचारी लड़की थी, मंच पर जिन पूर्शों का वर्चसु था, उन्होंने संचालन में मुझे कविता नहीं पढ़ने दी, मैं रोई थी, त तो कैसे बनाता मैं सीड़ियां, दीवारों मेरी राह में आने का शुक्रिया, ये वो दीवारे हैं जो मेरी राह में आई, और मैं इनकी सीड़ी बना करके आज अंबर पे हूँ, मैं इस बात से खुश हूँ.